दोस्तों, मिठाई बांटने के लिए हो जाइए तैयार, क्योंकि 150 वर्षों के इतिहास के बाद 25 मार्च 2024 को एक ऐसा Chandra Grahan लगने जा रहा है जिसमें पूरे 21 तरीके के शुभ योग बन रहे हैं, जिसका प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष प्रभाव बार हैं कि 12 राशियों पर पर देगा। 12 में से 5 ऐसी खुशनसीब राशियां हैं जिनका जीवन इस Chandra Grahan के बाद पूरी तरह से बदल जाएगा। न केवल इनको इनके जीवन के भाग्य का साथ मिलेगा बल्कि के जीवन में होगी धन की वर्षा। अब इनको करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से प्राचीन जानकारी में। वर्षों के बाद एक ऐसा इत्तेफाक बन रहा है कि 25 मार्च के दिन जो Chandra Grahan लगने जा रहा है, इस Chandra Grahan के बाद 12 में से 5 राशि वालों को करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों, इस Chandra Grahan का इंतजार न केवल पूरी दुनिया के तांत्रिक ज्योतिष बल्कि वैज्ञानिक भी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं और यह Chandra Grahan 25 मार्च को लगने जा रहा है। आ की जानकारी के लिए बता दें कि यह कोई मामूली Chandra Grahan नहीं होगा बल्कि यह महा Chandra Grahan होने वाला है। ज्योतिष वैदिक के अनुसार बताया जा रहा है कि इस Chandra Grahan के दिन पूरे 21 तरीके के शुभ योग बन रहे हैं और यह समय पूरे 150 वर्षों के बाद आया है। बताया जा रहा है कि 25 मार्च को ही फाल्गुन मास की शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा भी पड़ रही है। मतलब कि 25 मार्च का Chandra Grahan अपने आप में बहुत ही विशेष और ताकतवर Chandra Grahan होने वाला है और इस दिन अगर आपने शुभ मुहूर्त पर वह उपाय कर लिए जो अभी हम आपको वीडियो में बताने जा रहे हैं, तो यकीन मानिए दोस्तों, इन उपायों का आपको पलटकर के करोड़ों गुना लाभ मिलेगा। हमारे धर्मशास्त्र में कुछ ऐसे उपाय बताए गए हैं जिनको इस खास दिन पर मतलब कि Chandra Grahan के दिन किया जाए तो न केवल आपको अपने जीवन की हर प्रकार की परेशानी, दुर्भाग्य, गरीबी से मुक्ति मिल सकती है, बल्कि आप अपने जीवन में खुद देखेंगे कि कैसे आपको धन दौलत, सुख समृद्धि की प्राप्ति होगी। दोस्तों, माना जाता है जब भी Chandra Grahan लगता है तो ग्रहों के सेनापति मंगल, शनि, सूर्य, राहु आमने सामने होते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि जब भी Chandra Grahan लगता है तो उस वक्त जितनी भी दैवीय शक्तियां होती हैं उनका प्रभाव लगभग न के बराबर हो जाता है और Chandra Grahan के दौरान आप कोई भी उपाय करते हैं तो उसका पलट करके आपको लाभ मिलता ही मिलता है। और अगर आपने सही मुहूर्त पर उसका उपाय कर लिया जो आपको हम बताने जा रहे हैं, तो यकीन मानिए दोस्तों, आपको करोड़ों गुना पलटकर के लाभ मिलेगा। दोस्तों, आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे कि Chandra Grahan जैसे ही लगेगा, मतलब कि दस बजकर दो मिनट से जैसे ही चंद Chandra Grahan शुरू होगा, उस वक्त पूरे भारत में सभी मंदिरों के कपाट, पूरे दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। ऐसा आखिर क्यों? दोस्तों, आपको बता दें कि इस दौरान नकारात्मक शक्तियों का प्रभाव बहुत तेजी से पड़ने लग जाता है, इसीलिए पूरे साल जितने भी तांत्रिक होते हैं वह Chandra Grahan के दिन का इंतजार करते हैं। Chandra Grahan के दिन जितने भी तांत्रिक होते हैं वह रात के वक्त अपनी पूजा पाठ शुरू कर देते हैं। दोस्तों, कहा जाता है कि Chandra Grahan के दिन की गई पूजा पाठ कभी खाली जा ही नहीं सकते, यह कभी असफल हो ही नहीं सकते। Chandra Grahan के दिन आप कोई भी उपाय करेंगे उसका आपको लाभ मिलेगा ही मिलेगा। और आज की इस वीडियो में हम आपको उन महान उपाय के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके बारे में हमारे धर्म शास्त्रों में वर्णन है। और दोस्तों, इस उपाय को अगर आपने सही तरीके से कर लिया, जिस तरीके से हम आपको बताने जा रहे हैं, तो यकीन मानिए आपकी किस्मत को बदलते देर नहीं लगेगी। आपको न केवल आपका भाग्य का साथ मिलेगा, बल्कि आपके जीवन में आप जिस भी कार्य को भी शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बहुत सटीक और संपूर्ण जानकारी देने जा रहे हैं जो Chandra Grahan के दौरान आपको जान लेना चाहिए, क्योंकि Chandra Grahan के दौरान कुछ ऐसी गलतियां होती है दोस्तों जो आपको भूल कर भी नहीं करनी चाहिए। कहा जाता है कि Chandra Grahan के दौरान अगर आप कोई भी गलती करेंगे तो उस गलती की वजह से आपका दुर्भाग्य पूरे साल आपके पीछे पड़ा रहेगा। लेकिन अगर आपने Chandra Grahan के दौरान वह उपाय कर लिए जो आपको हम बताने जा रहे हैं तो पूरे साल आपको इसका लाभ मिलता रहेगा। और फिर हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि इस Chandra Grahan के बाद वह कौन सी ऐसी पांच राशियां हैं जिनका भाग्य पूरी तरह से बदलने जा रहा है। दोस्तों, हम आपको वीडियो की शुरुआत में ही बता चुके हैं कि 25 मार्च के दिन Chandra Grahan भी लग रहा है और 25 मार्च के दिन फाल्गुन मास की शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा भी पड़ रही है। अब पूर्णिमा के बारे में आप यह जान लीजिए कि फाल्गुन मास की शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा के दिन माता लक्ष्मी जी धरती पर वास करने आती है और फाल्गुन मास की शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा के दिन आप माता लक्ष्मी जी के लिए कोई भी उपाय पूजा पाठ करेंगे तो माता लक्ष्मी जी अपने दोनों हाथों से आप पर कृपा बरसाएंगे। हम आपको जितने भी उपाय बताने जा रहे हैं उसमें से कुछ ऐसे उपाय है जिससे साक्षात आपको माता लक्ष्मी जी का वरदान और आशीर्वाद प्राप्त हो सकता है। और इन उपाय को करने के बाद आप खुद देखेंगे कि आपके जीवन में धन चुंबक की तरह खींचा हुआ चला आएगा। इसीलिए दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं है कि माता लक्ष्मी जी की कृपा आप पर और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे, माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करें, बहुत ही आगे रहें, माता लक्ष्मी जी का वह वरदान और वह आशीर्वाद आपको मिले कि जिस कार्य को भी आप शुरू करें उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त हो। तो दोस्तों, पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में जय माता लक्ष्मी अवश्य लिख दीजिए। और दोस्तों, कमेंट बॉक्स में आप अपनी राशि भी डाल दीजिएगा, जिससे कि आपकी राशि के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय होगा जो Chandra Grahan के दिन करके आप लाभ पा सकते हैं। तो दोस्तों, वह हम आपके कमेंट का रिप्लाई में तुरंत बता देंगे, इसीलिए अपनी राशि कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा। देखिए दोस्तों, बहुत से लोग यह सोचते हैं कि अगर टोने टोटके करके इतनी आसानी से पैसे मिल सकते हैं तो पूरी दुनिया में इंसान मेहनत करेगा ही क्यों, वह तो टोना टोटका ही करेगा। तो दोस्तों, ये होती है आपकी नकारात्मक सोच। देखिए, इस दुनिया में जितने भी अमीर व्यक्ति होते हैं वह सिर्फ मेहनत करके अमीर नहीं बन जाते हैं या वह अपनी किस्मत का भरोसे ही बैठे रहते हैं। एकादशी, अमावस्या, पूर्णिमा, सूर्य ग्रहण, Chandra Grahan, ये कुछ ऐसी रातें होती हैं, कुछ ऐसे दिन होते हैं जिसके दौरान किए गए उपाय, इस दौरान किए गए पूजा पाठ आपको पूरे जीवन भर लाभ देते रहते हैं। इसीलिए दोस्तों, आप लोगों ने देखा भी होगा जितने भी तांत्रिक होते हैं, ज्योतिष होते हैं, वह सब क्या करते हैं, ऐसे ही दिनों का इंतजार करते हैं। और आपने भी हमारे वीडियो में बताए हुए वह उपाय उपाय कर लिए जो आपको हम बताने जा रहे हैं। तो यकीन मानिए दोस्तों, आपकी किस्मत को बदलते देर नहीं लगेगी। इस उपाय को करने के बाद पूरे साल आपको इस उपाय का लाभ मिलता रहेगा। साक्षात आपको माता लक्ष्मी जी का वह वरदान मिलेगा कि आप अपने जीवन में धन चारों दिशाओं से आते हुए देखेंगे। तो दोस्तों, 25 मार्च को Chandra Grahan शुरू कब हो रहा है? पहले तो यह आप जान लीजिए, Chandra Grahan फाल्गुन मास की शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि यानी 25 मार्च को सोमवार को लगेगा।
यह Chandra Grahan सुबह दस बजकर दो मिनट से शुरू होगा और दोपहर तीन बजकर दो मिनट तक रहेगा। यह Chandra Grahan भारत में दिखाई नहीं देगा, इसलिए इसका सूतक काल भी मान्य नहीं होगा। साथ ही इस Chandra Grahan का होली पर भी कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। यह Chandra Grahan उत्तर और पूर्व एशिया, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण प्रशांत, अटलांटिक, आर्कटिक और अंटार्कटिका के अधिकांश हिस्सों में दिखाई देगा। दोस्तों, उपाय बताने से पहले बात कर लेते हैं उन पांच भाग्यशाली राशियों के बारे में जो 25 मार्च सूर्य ग्रहण के दिन माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से करोड़पति बनने वाली है। दोस्तों, बात करें पहली राशि की तो इस लिस्ट में जो पहली राशि आती है वह राशि है मेष राशि। यह Chandra Grahan मेष राशि के लोगों के लिए माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से शुभ फलदायी रहने वाला है। आपके सुख सौभाग्य में वृद्धि होगी। मेष राशि के जो लोग नौकरी करते हैं उनके लिए यह समय अच्छा होगा। आपके काम का प्रभाव बढ़ेगा। आपको कोई बड़ा पद भी मिल सकता है। मेष राशि के लोगों की प्रतिष्ठा बढ़ेगी। मेष राशि के जो लोग बिजनेस कर रहे हैं उन्हें उनके बिजनेस में तरक्की के अवसर मिलेंगे। अचानक धन लाभ के योग बन रहे हैं। मेष राशि के लोगों के अटके हुए काम जल्द ही पूरे हो जाएंगे। दोस्तों, इस लिस्ट की अगली राशि जो है वह राशि है वृषभ राशि। Chandra Grahan वृषभ राशि के लिए अच्छा और बहुत ही शुभ संकेत देने वाला होगा। इसके शुभ प्रभाव से आपकी किस्मत चमकेगी, आपको भाग्य का साथ मिलेगा। नौकरी में आपका प्रमोशन हो सकता है, किसी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी को निभाने में सक्षम होंगे। आपकी प्रगति की राह आसान होगी। वृषभ राशि के जो लोग व्यापारी वर्ग से जुड़े हुए हैं उन्हें मुनाफा कमाने का अवसर प्राप्त होगा। आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत बनेगी। चंद्रदेव की कृपा से आपको मानसिक शांति का एहसास होगा। दोस्तों, इस लिस्ट की अगली राशि जो है वह राशि है कन्या राशि। साल का पहला Chandra Grahan माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से कन्या राशि वालों के लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आपको भाग्य का पूरा साथ मिलेगा। इन राशि के लोगों के सभी अटके काम बन जाएंगे। इस Chandra Grahan से आपको बहुत लाभ पहुंचने वाला है। कन्या राशि के जातकों को अपनी मेहनत का पूरा फल प्राप्त होगा। कन्या राशि के जो लोग व्यापार करते हैं उनके हाथ कोई बड़ी डील लग सकती है। आपका पारिवारिक जीवन सुखमय होगा। आपको कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। आपको नौकरी में प्रमोशन के योग बनेंगे। दोस्तों, इस लिस्ट की अगली राशि जो है वह राशि है धनु राशि। Chandra Grahan का पूरा लाभ धनु राशि के लोग उठाएंगे माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद बाद से इस Chandra Grahan में आपको करियर में कई नए अवसर मिलने की संभावना बन रही है। अगर आप लोग व्यापार करते हैं तो व्यवसाय में लाभ के योग बनेंगे। धनु राशि के लोग अपनी सभी अधूरी इच्छाएं पूरी कर पाने में सक्षम होंगे। सेहत की परेशानी आपकी जल्द दूर हो जाएगी, वेतन में वृद्धि होगी, दोस्तों और माता-पिता के साथ आपके संबंध मजबूत होंगे। कार्यस्थल पर सफलता के योग बनेंगे, आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा। दोस्तों, इस लिस्ट की अगली राशि जो है वह राशि है सिंह राशि। दोस्तों, सिंह राशि वालों को बता दें, माता लक्ष्मी की कृपा जी कृपा इस Chandra Grahan में आपके ऊपर बनी हुई है। समय अब बहुत ही बेहतरीन होने वाला है। आपको बता दें, आपको न केवल मान सम्मान मिलेगा बल्कि समाज द्वारा आपकी काफी तारीफ भी की जाएगी। इसके अलावा अब आपको अपने जीवन में ऐसे नए अवसर मिलने वाले हैं जिससे आपके जीवन में अच्छा बदलाव होगा। जी हाँ दोस्तों, माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बन रही है। इसके साथ ही आपको काफी धन लाभ भी होगा। जब एक तरफ परिवार में खुशियों का माहौल बना रहेगा, वहीं दूसरी तरफ व्यापार में वृद्धि होगी। सिंह राशि वालों, अब आपको चारों तरफ से लाभ ही लाभ मिलने वाला है। माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बन रही है। साथ ही साथ जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदोन्नति के साथ साथ वेतन वृद्धि के भी पूरे योग्य है। सिंह राशि वालों, आपको बता दें कि माता लक्ष्मी की कृपा कपास से अब आपके लिए धन प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा और आपकी आठ आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। साथ ही साथ आपके घर परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा। जो लोग संतान प्राप्ति के इच्छुक हैं उन्हें संतान प्राप्ति का सुख मिलेगा, जिससे घर परिवार में खुशियां ही खुशियां होंगी।